राजस्थान प्रदेश में राज्यसभा चुनाव के बाद आने वाले लोकसभा चुनाव पर कांग्रेस की कड़ी नजर है। इसी के चलते कांग्रेस पार्टी के दो कद्दावर नेता गोविंद सिंह डोटासरा और प्रदेश प्रभारी रंधावा दोनों ही इन दोनों राजस्थान में भजन सरकार पर जमकर तीखा प्रहार कर रही हैं। डोटासरा ने जमकर निशाना साधते हुए कहा कि राजस्थान में भजनलाल नहीं बल्कि gajendra singh sekhawat मुख्यमंत्री बनने वाले थे। यह बात डोटासरा ने जोधपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कही है और बीजेपी को पर्ची वाली सरकार बोल दिया। इतना ही नहीं, डोटासरा ने कहा कि जो व्यक्ति एक घंटे पहले टेंट और भोजन की व्यवस्था देख रहा था उसे मुख्यमंत्री बना दिया गया। कहीं ना कहीं डोटासरा ने इशारों इशारों में सीएम भजनलाल शर्मा को टेंट और भोजन वाला मुख्यमंत्री बता डाला। तो वहीं दूसरी तरफ रंधावा ने आडवाणी पर आपत्तिजनक टिप्पणी करते हुए कहा कि भारत रत्न तो मेरे मरे हुए लोगों को दिया जाता है। इस खबर पर ज्यादा चर्चा के लिए न्यूज रूम से सुरेंद्र हमारे साथ बने हुए हैं लगातार। सुरेंद्र, यानी कि आर और पार की तरफ से लड़ाई तो देखी जा रही है मिशन 24 को लेकर, यानी कि लोकसभा चुनाव को लेकर, लेकिन उससे पहले कांग्रेस में कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि किस तरीके से बीजेपी पर एक के बाद एक निशाना साधा जा रहा है। बहरहाल फिलहाल की जो वर्तमान सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की भजनलाल सरकार मुख्यमंत्री है और उस पर कहीं ना कहीं रंधावा और गोविंद सिंह डोटासरा ने निशाना साधा है।
बिल्कुल चंदा, समझना मुश्किल है लेकिन बहुत आसान सी नीति हूँ। हाँ मैं राजनीति हूँ, चंद लोगों की वजह से हर वक्त जहर पीती हूँ। हाँ मैं राजनीति हूँ। हालांकि राजस्थान की राजनीति में जिस तरीके से अभी जो कयास लगाए जा रहे हैं, जो तस्वीरें सामने आ रही हैं, वो तस्वीरें लोगों में चर्चा का विषय बनती जा रही है। देखिए, इससे पहले चुनाव हुए विधानसभा के, विधानसभा में जिस तरीके से आक्रामक बल्लेबाजी नहीं हुई, अब लोकसभा के चुनाव में कांग्रेस जो है वो आक्रामक बल्लेबाजी के तौर पर बीजेपी पर लगातार निशाने साध रही है।
जी। हम्म हम्म
हालांकि लगातार इस वक्त जो है वो एक तरफ rahul gandhi भारत जोड़ो न्याय यात्रा का रूप दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस लोगों को जोड़ने के लिए, चुनावों में वोटरों को साधने के लिए या फिर युवाओं को साधने के लिए चंदा फंडिंग का जो है वो नया फॉर्मूला उन्होंने इख्तियार किया है।
हम्म जी। हम्म
हालांकि जिस तरीके से इस वक्त अभी राजस्थान में कांग्रेस प्रभारी रंधावा और डोटासरा लगातार और टीकाराम जूली, ये तीन बड़े ऐसे नेता हैं जो लगातार पूरे राजस्थान का दौरा कर रहे हैं।
हम्म हम्म
हालांकि हर एक संभाग पर जाकर के वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो इस तरीके से अगर वो टिप्पणियां कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं बीजेपी के कद्दावर नेता भी अब इन पर भारी हमलावर होते हुए नजर आ रहे हैं।
जी।
हालांकि जिस तरीके से जो अभी जो टिप्पणी की गई है कि एक घंटे पहले जो भोजन और टेंट की व्यवस्था देख रहे थे, अचानक से वो मुख्यमंत्री बन जाते हैं, तो इस तरीके से अब बीजेपी जो है वो डोटासरा को सामंतवादी सोच का व्यक्ति बताते हुए अटैक करना चाह रही है।
जी। हम्म
हालांकि एक तरफ rahul gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा, एक तरफ कांग्रेस की चंदा फंडिंग प्लानिंग, ये चंदा समझ से परे तस्वीरें नजर आ रही है।
हम्म हम्म
हालांकि लेकिन ये तस्वीरों से जल्दी पर्दा हटेगा लगातार इस तरीके से टिप्पणी करना, और सबसे खास बात, डोटासरा तो डोटासरा, वहीं अब रंधावा भी बड़े आक्रामक बल्लेबाज बन चुके हैं। उन्होंने जो है वो आडवाणी पर तीखी टिप्पणी करते हुए कह दिया कि कहीं ना कहीं अब ये मान के चलिए कि कांग्रेस को पेट में इतना ज्यादा दर्द हो रहा है लगातार मोदी की नीति और रीति को लेकर के, तो अब उन्होंने आडवाणी पर इतनी बड़ी टिप्पणी कर डाली कि भारत रत्न तो जो है वो मरे हुए को दिया जाता है। अब इतिहास के किसी कानून में या किसी काली किताब में अगर कहीं से चीज लिखी है तो रंधावा को बिल्कुल प्रूफ करना चाहिए कि कानून की काली किताब में इस तरीके से लिखा हुआ है। हालांकि यहां पर सिर्फ कयासों के बाजार लगाए जा रहे हैं, लेकिन ऐसे चर्चाओं में ऐसे बयान जो हैं वो राजनीतिक विश्लेषक अलग तरीके से ले रहे हैं, जनता समझ रही है और जनता जानती है।
जी ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सुरेंद्र इस खबर पर ज्यादा चर्चा के लिए। बहरहाल वाकई देखना होगा कि जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी एक के बाद एक वार कर रही है बीजेपी पर, क्या इसका जवाबी हमला बीजेपी के तरफ से किया जाता है या फिर नहीं। चलिए यहाँ पर रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे कुछ और खबरों के साथ।